देखिए छुमें करने का भी प्रस्रिस होता है हेलो एंड नमस्ते दाशेकर स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है यारपास व्लाव में देटुम मत्ना खेट नमस्ते करतों चैनल ने वहां तो यूट्रित नहीं पर नमस्तेफ अध्यू द्विल्ला की रभगश्ए लूत्यू तो एंड भी बुद्पुरी निम्हा के शुबकामनाइं नुक्रक्तिगव warmer और नमस्ते कर दो बुद्पुर निमा की शुब कामनाई कर चल दी कुशू और आज का प्लान है कि हम यानि कि मैं और मम्मी जा रहे हैं बदा गोंपा को और बदा गोंपा में इस पार यह है कि इस साल का जो महिला मंडल वाली ड्यूटी है वो हनुमानी बाग किया है इस एरि एक मिलते हैं बीच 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 मेन और जैसे ही मैं बदा गोंपा पहुंची तो सब से पहले मैंने किया देखा कि यहां पर इतने अतने पहले लोग आ गए थे और यह लोग पुरा एक चक्र लगा के ग्रंथ लेके ये पोथियां लेके वापिस गूंपा भी पहुंच गए थे और यहां देखे दो लीडिज शागुन के लिए स्वागत के लिए भी बैठी हुई थी और पोथियों का जो हमारे ग्रंथ लिखे गए हैं हमारे सांगे द्वारा जो अप सब्सक्रियों से मुठे जा चांई तरह ये इस तरह इस सो पर रकर और सभीत्यों से जितना हो सके सभी से मैंने कोशिश Game घी फासे में इतरा और भी मोतिया कर देखे समा चओने के लिए लाइन पहर ऑइक डिलान खप नाई मौनीं नहीं लोग में के लिए और इन पोथियो को यहां से उपर की फ्लोर पे ले जाया जाए था जो कि मैं आपको थोड़ी देर बाद दिखाऊंगी व्लॉग में और लोग बीतने सारे थे कि दो फ्लोर था कुंपा का दोनों के दोनों फ्लोर फूल हो चुके थे जो कि मैं आपको अब आगे दिखाऊंगी हम नीचे वाले थे इस हॉल में पुरा हॉल बर चुका था ये नीचे का और अब फंक्शन स्टार्ट किया जा रहा है इसमें यहां पॉश्टी देखें कुंपा कितना प्यारा लग रहा था अंदर से मैं भी काफी टाइम बात कुंपा बदा गुंपा पहुंचे हूं तो बहुत ही प्यारा लग रहा थंदर से देखें आप भी दर्शन कर लीशे और ये रही हमारी बुंतर की लेडिज जिनका ये लास्ट डे था यहां बदा गुंपा में काम का इसके बाद हमारे हर्मानी बाग्या ने इन लेडिज की टर्न स्टार्ट है फिर स्वागत किया गया हमारे चीफ केस्ट का जो की थे बदा गुंपा की मेमे जी और मेमे जी और मैं हम एक ही गाओं से हैं मतलब हम मेमे और मैं हम दोनों गौजन गाओं से बिलॉंग करते हैं तो मेमे के आने के बाद सबसे पहले हमने हमें कहा गया मौन धारन करने के लिए उन लोगों के लिए जो इस और देखे मुझे कौन देखी टीम काम करेंगे और एक पहतना करेंगे और देखने कारूछ मेमे जी की प्रवचन के बाद हमारी लौहल के प्रसीद संगीतकार रामदेव जी ने कुछ प्यारे-प्यारे संगीत सुनाए तो अब हम आ गए हैं सेकिंड फ्लोर में यहां पे भी लोग काफी लोग थे जो लोग फस्ट फ्लोर में आएं सकें उनके लिए पूरा इंतिजाम सेकिंड फ्लोर में किया गया था टेंट लगाEl टीवी भी लगाया गया था तकि नीचे का प्रोग्राम वह अच्छी से देख सके हैं कि अब जबुत है कि अब हम चो व дов करना हैं है न समय करने का भी एक कुट दम प्रसस न Virtus हमचैने को क्टिक सींघोन अधाइंगे एंडिले में अध्र वोग कि आगडए अधर अब इसके बार कि अभी यहां फिनिश नहीं होगा इसके बाद जो है चप्थिचिस करते हैं हमारे यहां पर इलम्तलों बूर्दिस में छफिचिस करना ज़रोरी होता है इसके बार जो कि इसमीघत अब यह कम्प्लीट हो गया चंग में और सेकंड फ्लोर में गुंपा का अंदर का नजारा कुछ इस तरीके से है और यहां पर सभी एक तरफ दिख रहे हैं को एजेंट्स इत्सोंक्स रेडी कर रहे थी यानिकी प्रशाद रेडी कर रहे थे सबी लोगों के लिए बड़ी शिद्द से लगे हुए थे सभी और इस तरफ जो हैं लेडीज वो उनको सर्फ कर रही हैं देखी किस तरीके से सब की महनत इतने लोगों के महनत एक सोक्स को त्यार करने में लगी हुई थी और फिर हुई सबसे मलतार बात यह हैं हीरा लाल राशपाजी जो की गूरे काते हैं और गूर मज़ेदार बात यह हुई कि कि जो कहानी गूरे सुनाने से पहले यह उस गूरे की कहानी बता रहे थे हमें और कहानी थी बरबोग ठाकुर की एक लड़की की और ठोलों के कोई नौजवान थे उस दमाने के उनके बीच की कहानी थी तो यह कहानी बरबोग ठाकुर की यानि कुपसूरत थे और घूरे कुछ इस तरीके का होता है फिर आया परफॉर्मेंस का टाइम जिसका सभी को इंतजार था स्कूल के काफी बच्चे आए वे थे जिन्हों ने बहुत ही प्यारी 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 प्रफॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फॉपर्फ इन बच्चों ने आए बाइक रुपाइग तो पहले लदाखी फिर बॉलीवोड और फिर नेपारी डांस इन बचों ने दिखाया हमें इतने पेड़ी पेशुच उर्फॉर्मेंसे हो और टी की लोग बचों को साथ के साथ लोग इतने कि खुछ हो रहा थे इतने रिवार्ड्स पर रिवार्ट सीर जा रहे थी कि अनॉस्मेंट्स मों बता रहे थे कि कितने रिवार्ड्स मिलें सबको और जब इतनी परफॉर्मेंस हो रही थी तो लौहली तो बनता ही है और फिर इन्ही बच्चों ने इती प्यारी सी लौहली परफॉर्मेंस पे दिखाया में और इन बच्चों ने तो हजा हजा कि बेट में दर्द करवा दे हैं कि उन्ही परफॉर्मेंस की ही पॉप दिखाया अपना में लेकि बहुत ही क्यूट बहुत ही क्यूट डांस के इन दिनोंने कि यह सारी परफॉर्मेंस देखते देखते मुझे एक चीज क्या द्यान में है देखिए मुझे क्या दिखा मुझे दिखा अपना यह एक पेंटिंग जो कि मैंने कॉलेज टाइम पर यहां बदगोंपा को दिया था यह देखिए इदा आमाजी का ही पेंटिंग और सब खतम होने के बाद हुआ हमारा लंच टाइम और मुझे बहुत ही जादा बुक लगी थी क्योंकि मैंने ब्रेकफास्ट पे नहीं किया था फिर मैंने किया लंच और फिर हम वापिस उपर पहुंच गए जहां पे आदे लोग पहले ही जा चुके थे और हम लोग यह ब सब चले गाएं और हम भी जा रहेंगर वहां ममी का वेट करें देख रहां कि नहीं थे बाई लंबा चला वाई अब कर देखना आप लोग में साथ वेट करो थोड़े तो दस्ता किनते हैं एक दो है बगवान ममी आइंगे लेट और फाइनली देखे कोन आई यह रहा बुद्पुर्निमा का चांद देखे आप लोग भी दर्शन कर ली जी यह जोनों ने पुर्निमा का चांद आए नहीं देखे तो दर्शत गर्ण शिम्षिम है यहां इस व्लॉग को यहीं एंड करते हैं I hope कि आपको मेरे व्लॉग अच्छा लगा हो अगर अच्छाव लगा हो तो आपको करना है लाइक शेर कमें इंस अब्स्क्राइब तो में चैनल एंड यह पास भी बिल्टे हैं नेक्स्ट व्लॉ बाई